मेरेट में बिजली विभाग के एक जई ने जहर खा लिया है और उसके बाद जो तमाम संगठन हैं वो यहाँ किस तरीके से बेहत गुस्से में हैं अफसरों से लगातार मिटिंग चल लगी है लगातार अफसरों से बाचीत चल लगी है और सीधी चेतामनी दे दी गई है कि य क्या आज आपकी नराजगी की वज़े देख रहा हूं कि अधिकारी उसे उलज नहीं है सीधा के रहे हैं कि बस हद हो गई इस बार तो देखा जाएगा आरपार हो जाएगा वास्तों में इस्तिती बड़ी बुरी हो गए यह पावर का रप्रेशन की एक अवर अभियंता को कल निलंबित कर दिया गया उसे दो दिन पहले उसका अस्त्रांत्रन कर दिया गया था वह डिप्रेशन में आके अवर अभियंता ने रात जहर खा लिया अभी जिंदगी माउस से वह जूज रहा है और ऐसी सित्ती हो गए कि अधिकारी मैन मैनी मैटेरियल कुछ भी पुलब कि एक अवर अभियंता जहर खा के जिंदगी माउस से जूज रहाया था राजेश कुमार अवर अभियंता है एक गंगोल विजली घर पे तैनात थे इनकी आएक तिरसट का ट्रांसामर चार दिन पहले खराब हुआ था उन्होंने मिस्तरी बुलाकर उस ट्रांसामर को सही कर कर पाए वास्तवी कि स्थिति से अवगत नहीं कराए जिसके कहां वह अवर अभियंता के साथ कलनी लंबन की करवाई हुई और उसकी परिफल निकला कि वह अवर अभियंता जिंदगी माउस से जहर खाकर हस्पताल में जूज रहा है अपक्या आपने अल्टीमेटम दिया कोई केस नहीं है कोई दुराचार में नहीं है बस विजली आपूर्ती को लेकर हुआ है विजली आपूर्ती 27 डिग्री टंप्रेचर पर जो इननों ने एकुमेंट अबर अभियंता नहीं है न कोई ट्राफर्मा खरीता ना कोई केविल खरीता इस्पेक्शर के लिए कभी तो अगर विजली आपूर्ती बादिद है तो अबर अभियंता कहां जिम्मेदार है टंप्रेचर इतना जाद है कि एबीसी सारी चूचू के तूट तूट के ऊपर से गिर रही है तो उसमें अबर अभियंता क्या करेगा जितने भी निलंबन हुए है यह नाइटिक परिवार भी कराएंगे अच्छा उनके खिलाब उस परिवार भी कराएंगे जो लोग ने उसको उस पिड़न में दोसी है अच्छा एक चर्चा हो रहा है यहां तमाम तरह की बाते चल लए थी अभी बार की तरफ लोग खड़े थे उनका सीधा यह कहना था कि लापरवाई पब्लिक से रूबरू सीधे अवर भेंता होता है बीच वाला कोई नहीं होता उसी कमी बेसी उसे इतने कंजूमर है पांच यहार दसजार कंजूमर हर विजली घरों पे हैं दसजार विजली आपूरती गई तो दो मिनट के लिए उसका फोन चैन से नहीं उड़ता लोगों है कि काम नहीं कर रहे है काम अगर नहीं करते दें इतना बड़ा महान अगर बिशनी का नहीं रह सकता है यह यह अभर वहेंता है क्या कारियों से बात हुई है नहीं सब्सक्राइस किया है कि मैं जितने 8 लोग दो इनको मैं बहाल करा दूँगा नहीं होते हैं अगर नहीं करेंगे तो हम इसमें उनके साथ देखने तमाम लोग तमाम लोग उस्टे में हैं सबसे बड़ी बात यह है कि नम वेवस्ता है नम मैं पावर है और लोग चाहते हैं कि अपनी कम्यों को चुपाने के लिए करवाई कोई कमी हो रही है उसको आप होसला बजाई यह करके उस से काम करना चाहिए बिना टिमबर के आप चाहेंगे किसी का सिकायत आ गया इसको बिना जाज कि किसी परकार कि इसको करवाईकर दिया जाए वो बिल्कुल गलत है बिल्कुल गलत है सर क्या है आद देख रहे हैं सब लोग इखटा है और कहरे हैं कि जरुत पड़ी तो 14 से लेके जो सभी बुला लिये जाएंगा सारे जई इस समय सारे वर अभियंता सब लोग प्रताडिते अधिकारियों के कारिवाईयों से कोई ब्यवस्ता नहीं मिल पा रही है बिना कुछ उनसे असपश्टी कंड मागे बिना कोई उनकी सुने एक तरफा कारवाई की जा रही है जिससे सब लोग एकदम मानसिक रूप स टेंपरेचर है जहां निकलना लोगों का दूबर है उस समय में हम लोग पर चड़के काम करा रहे हैं छूना मुस्किल हो रहा है लेकिन फिर भी इसको कोई शंग्यान लहीं नहीं लिया जा रहा है ना कोई व्यवस्ता दी जा रही है ऐसे में हमारा मनोबल ना बढ़ा कि हम है परेशान किया जा रहा है मौनें और व्युवस्ता है परेशान किया जा रहा है और तक तक कि तक कि यहां नहीं हों देख़ेंगे राजेश कुमान ने जहर खाया है उस मामले में भी उनकी बहली के बाद लापरवाई पर सक्त एक्षन नहीं हुआ तो फिर 14 जिले के जो जेई हैं वो यहां मेरट में बुला लिये जाएंगे बड़े आंदोलन और बड़े धरने का इन लोगों ने एलान कर दिया है लेकिन इसको लेकर भी तमाम सवाल खड़े हो रहे हैं कि आखिर ऐसा हुआ क्यों